सिटी बैंक का कंज्यूमर बिजनेस आज यानी कि एक मार्च से एक्सिस बैंक के पास आ गया है। ऐसे में अगर आपके पास सिटी बैंक का credit card, होम लोन, पर्सनल लोन, रिटेल बैंकिंग और इंश्योरेंस है तो आप क्या करेंगे? नमस्कार, आप देख रहे हैं Money control Hindi और हम आपको बता रहे हैं इस वीडियो में कि इन ग्राहकों के लिए आज से क्या बदलाव होने वाले हैं। सिटी बैंक के कंज्यूमर बिजनेस के टेक ओवर का प्रोसेस पूरा हो गया है। इस बारे में एक्सिस बैंक की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस एक मार्च को शाम में होने वाली है। माना जा रहा है कि इसमें कुछ बड़े ऐलान हो सकते हैं। एक्विजिशन के इस प्रोसेस में एक साल का समय लगा। ये पिछले साल मार्च में शुरू हुआ था। इसका सीधा असर इंडिया में सिटी बैंक के कस्टमर्स पर पड़ेगा। सिटी बैंक ने अपने ग्लोबल बिजनेस में बदलाव का फैसला किया था। इसका ऐलान उसने 2021 में किया था। इसके तहत उसने तेरह देशों में अपने रिटेल बैंकिंग ऑपरेशन को बंद करने का फैसला किया था। इनमें इंडिया भी शामिल है। सिटी बैंक ने अपने कस्टमर्स के कुछ जनरल क्वेश्चंस के आंसर्स की एक लिस्ट जारी की है। इनमें ट्रांजैक्शन प्रोसेस से जुड़े कई पहलुओं के बारे में बताया गया है और सिटी बैंक के मौजूदा प्रोडक्ट्स, सर्विसेज, चार्जेस जैसी कई चीजें शामिल हैं। आइए अब एक एक कर जानते हैं इन सवालों के जवाब। सिटी बैंक में एक अकाउंट है, क्या एक्सिस बैंक में बिजनेस ट्रांसफर होने के बाद अकाउंट की डिटेल पहले की तरह बनी रहेगी? और इसका जवाब है हाँ, आप सिटी बैंक के अपने अकाउंट का इस्तेमाल पहले की तरह ही कर सकते हैं। Account number, I F S C, M I C R codes, debit card, chequebook, fees और दूसरे चार्जेस में किसी तरह का कोई बदलाव नहीं होगा। अगर फ्यूचर में इनमें किसी तरह का बदलाव होता है तो एक्सिस बैंक इसके बारे में कस्टमर्स को जानकारी देगा। कंसल्टेंट परिजात गर्ग ने कहा, सिटी का बिजनेस एक्सिस बैंक के पास जाने से कुछ खास ग्राहकों के लिए ट्रांजैक्शन का प्रोसेस धीरे रहेगा। ये अच्छी बात है क्योंकि ऐसा नहीं होने पर सिटी के ग्राहकों को ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। क्या 1 मार्च 2023 से एक्सिस बैंक के एटीएम का इस्तेमाल कर सकते हैं? इसका जवाब है हाँ, आप एक्सिस बैंक के एटीएम का इस्तेमाल कर सकेंगे। अभी आपको सिटी बैंक के एटीएम में जितनी बार फ्री ट्रांजैक्शन की इजाजत है उतने फ्री ट्रांजैक्शन आप एक्सिस बैंक के एटीएम से भी कर सकते हैं। इससे ज्यादा के ट्रांजैक्शन पर आपको चार्ज देना पड़ेगा। एक्सिस बैंक एटीएम के पास balance inquiry, cash withdrawal, PIN change और मोबाइल नंबर अपडेट जैसी सर्विसेज का लाभ उठा सकते हैं। अगर सिटी बैंक के साथ म्यूचुअल फंड्स की यूनिट्स, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस और ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स में इन्वेस्ट किया है तो क्या करना चाहिए? 1 मार्च 2023 से म्यूचुअल फंड्स, पीएमएस या एआईएफ में आपका इन्वेस्टमेंट एक्सिस बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा। आप एक्सिस बैंक की branches, relationship manager, Citi bank online और मोबाइल बैंकिंग के जरिए अपने इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को एक्सेस कर सकेंगे। आप अपने इन्वेस्टमेंट अकाउंट में ट्रांजैक्शन कर सकेंगे। बैंकिंग और फाइनेंसिंग की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए Money control Hindi के यूट्यूब चैनल को। साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। इसके अलावा आप हमें Facebook, Instagram और Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।